हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण computer से संबंधित शब्दावलियों के बारे में। ठीक है, डाटा स्थानांतरण दर, डाटा ट्रांसफर रेट। डाटा को एक computer से दूसरे computer अथवा सहायक मेमोरी से मुख्य मेमोरी में स्थानांतरित करने की दर को डाटा स्थानांतरण कहते हैं। फिर डीबगर एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो किसी सॉफ्टवेयर प्रोग्राम में गलतियों को ढूंढकर उसमें सुधार करता है उसे डीबगर कहते हैं। फिर file transfer protocol, FTP file transfer protocol कई उपयोगकर्ताओं के नेटवर्क से जुड़े computer के बीच फाइलों के स्थानांतरण में सहायक नियमों के समूह को फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल कहते हैं। फिर है गेटवे, यह विशेष लाइन द्वारा इंटरनेट से जुड़ा computer होता है। यह अन्य computer टर्मिनलों को इंटरनेट की सुविधा प्रदान करता है। यह अलग अलग computer और अलग अलग प्रोटोकॉल का उपयोग करने वाला computer होता है जो अपने से जुड़े कंप्यूटरों को सभी नेटवर्क से जोड़ता है। फिर है फुटर या फुटर, computer में दस्तावेज पेज की सबसे नीचे की पंक्ति में स्वतः लिखे जाने वाले टेक्स्ट को फुटर या फुटर कहते हैं, जैसे पेज नंबर, तारीख, संदर्भ विशेष आदि। फिर है डाटा पिच, मॉनिटर पर 1 मिलीमीटर में बिंदुओं की कुल संख्या को डॉट पिच कहते हैं। यह मॉनिटर की क्वालिटी को बताता है। फिर है ड्रैग, ड्रैग माउस के माध्यम से जब एक फाइल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं तो उसे ड्रैग कहते हैं, ड्रैग। फिर है ग्रे कोड, इनपुट और आउटपुट प्रक्रिया को संपन्न करने हेतु दिए गए निर्देश को ग्रे कोड कहते हैं। फिर है फोटोन, यह एक उच्च स्तरीय भाषा होती है जिसका उपयोग वैज्ञानिक और गणितीय उपयोग में किया जाता है। फ्लिप फ्लॉप, यह मेमोरी की सबसे छोटी इकाई होती है जो एक बिट के लिए भंडारण कार्य करती है। यह एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक होती है जो दो बाइनरी स्थिति में से किसी एक में रहती है। फिर है ईप्रोम, यह डाटा संग्रह करने वाली एक चिप होती है। इसमें उच्च विद्युत वैभव के द्वारा एक डाटा को मिटाकर दूसरा डाटा डाला जा सकता है। फिर है फेसिमाइल ट्रांसमिशन, लिखित सामग्री शब्द चित्र तथा ग्राफ को टेलीफोन लाइन के माध्यम से एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रेषित करने का माध्यम है। इस उक्ति को संक्षिप्त में फैक्स कहते हैं। फिर हाइबरनेशन, जब computer सभी चालू प्रोग्राम को हार्ड डिस्क में संचित करके बंद होता है और पुनः चालू करने पर सभी प्रोग्राम पुनः उसी अवस्था में खुल जाते हैं तो इसे हाइबरनेशन कहते हैं।
फिर है हाइपर टेक्स्ट, किसी डॉक्यूमेंट के शब्द या शब्द समूह को उसी डॉक्यूमेंट या किसी अन्य डॉक्यूमेंट से लिंक करने की प्रक्रिया को हाइपर टेक्स्ट कहते हैं। आईपी पता, इंटरनेट प्रोटोकॉल, यह वेबसाइट का 32 बिट का अंकीय पता होता है। यह सर्वर और उसके जुड़े नोड की पहचान को बताता है। फिर है कियोस्क, यह सार्वजनिक स्थानों पर लगाया गया computer होता है। इसके द्वारा उपयोगकर्ता को सामान्य जानकारियां प्राप्त होती हैं। फिर लाइट पेन, यह एक इनपुट डिवाइस है। इसका उपयोग computer स्क्रीन पर लिखकर इनपुट देने में किया जाता है। फिर मेगाबाइट, यह मेमोरी की एक इकाई है। यह 2 की पावर 20 बाइट बराबर 10,48,576 बाइट के बराबर होती है। फिर है मॉड्यूलेशन, यह एक प्रक्रिया होती है जिसमें डिजिटल संकेतकों को एनालॉग संकेत में बदलकर संचार माध्यम में भेजा जाता है। फिर है नेटिजन, ऐसे नागरिक जो इंटरनेट का उपयोग राजनीतिक समाज में भाग लेने के तरीकों के रूप में करता है उसे नेटिजन कहा जाता है। फिर है निबल, 4 बिट के समूह को निबल कहते हैं। यह आधी बाइट के बराबर होता है। फिर है प्रोलॉग, इस computer की एक उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा है। इस भाषा में तार्किक प्रोग्रामिंग एवं कृत्रिम बुद्धि का उपयोग किया जाता है। फिर है बाइनरी नंबर, यह एक द्विआधारी संख्या होती है जिसमें 0 और 1 कुल 2 अंकों का उपयोग होता है। फिर है ऑक्टल नंबर, यह एक संख्या पद्धति होती है जिसमें 0, 1, 2 से लगाकर 7 तक कुल 8 अंकों का उपयोग किया जाता है। फिर है डेसिमल नंबर, यह दाशमिक संख्या पद्धति है जिसमें 0, 1, 2, 9 तक कुल 10 अंकों का उपयोग होता है। फिर है ऑप्टिकल डिस्क, यह डाटा संग्रहित करने के लिए बना एक उपकरण होता है जिसमें लेजर किरणों का उपयोग किया जाता है। फिर है पास्कल, यह computer की एक उच्च स्तरीय भाषा होती है। प्रसिद्ध गणितज्ञ ब्लेज पास्कल के नाम पर इसका नामकरण किया गया। फिर है स्पैम, किसी अवांछित विज्ञापन को इंटरनेट पर ईमेल के द्वारा दूसरे computer पर भेजने को स्पैम कहते हैं। फिर है स्टैंड बाय, computer बहुत कम ऊर्जा लेते हुए जब यह निष्क्रिय अवस्था में बना रहता है तो इसे स्टैंड बाय कहते हैं। इस अवस्था में computer को तुरंत उपयोग में लिया जा सकता है। इस अवस्था में सूचनाएं हार्ड डिस्क में संचित नहीं की जाती हैं। फिर है रिंग टोपोलॉजी, इस प्रक्रिया में कोई होस्ट computer नहीं होता है। इस व्यवस्था में सभी नोड एक दूसरे से रिंग या लूप के रूप में जुड़े होते हैं। फिर है सेक्टर, यह मेमोरी हार्ड डिस्क पर डाटा लिखने वाली सबसे छोटी इकाई होती है। फिर है सीरियल पोर्ट, इसके द्वारा क्रमबद्ध तरीके से संकेतों को का आदान प्रदान होता है। यह computer के इनपुट आउटपुट उपकरण को जोड़ने वाला पोर्ट होता है। सुपरस्क्रिप्ट, किसी अक्षर या अंक के बाद जब उसके ऊपर कोई दूसरा दूसरा अक्षर या अंक छोटे आकार में लिख लिया जाता है तो उसे सुपरस्क्रिप्ट कहते हैं। फिर है टेम्पलेट, यह एक पूर्व निर्धारित प्रारूप होता है। इसका उपयोग नए डॉक्यूमेंट को तैयार करने में किया जाता है। टेराबाइट, यह एक मेमोरी का मात्रक होता है। 1 टेराबाइट बराबर 2 की पावर 40 बाइट होता है, ठीक है। फिर है टच स्क्रीन, इसमें उंगली द्वारा छूकर स्क्रीन पर उपलब्ध विकल्पों का चयन किया जाता है। यह एक आसान इनपुट उपकरण होता है। वाइल्ड कार्ड, किसी अज्ञात कैरेक्टर के स्थान पर प्रयोग होने वाले कैरेक्टर को वाइल्ड कार्ड कहते हैं। यह कैरेक्टर स्टार या क्वेश्चन मार्क कुछ भी हो सकता है। फिर है write once read many worm disk, यह एक ऐसी प्रकाशीय डिस्क होती है जिस पर सूचना एक बार लिखी जा सकती है परंतु इसको बार बार पढ़ा जा सकता है। फिर है वॉर्म, यह एक प्रकार का computer वायरस होता है। यह मेमोरी में संग्रहित प्रोग्राम एवं डाटा को नष्ट कर देता है। फिर है वाईमैक्स, यह संचार उपलब्ध कराने वाली एक व्यवस्था होती है। लंबी दूरी का बेतार संचार इससे उपलब्ध होता है। फिर है अबेकस, यह गणना में प्रयुक्त होने वाली एक अति प्रचलित प्राचीन विधि है। एक्यूमुलेटर, यह डाटा और परिणामों को भंडारित करने वाली युक्ति है। यह एक प्रकार का रजिस्टार है जो सूचनाओं को भंडारित करता है। फिर है एनिमेशन, गतिशीलता का आभास कराने हेतु जब कई चित्रों को क्रमिक रूप से तेजी से गुजारा जाता है तो एनिमेशन कहते हैं। फिर है ब्रांड, यह डाटा संचरण की गति मापन इकाई होती है। फिर है कैथोड रे ट्यूब, इसका उपयोग computer मॉनिटर और टेलीविजन में होता है। यह एक इलेक्ट्रॉनिक ट्यूब है जो चित्रों और सूचनाओं को प्रदर्शित करती है। फिर है कोरल ड्रा, कोरल ड्रा यह एक डिजाइन तैयार करने वाला सॉफ्टवेयर है। इसका उपयोग डेस्कटॉप पब्लिशिंग में होता है। फिर है डिफॉल्ट, पूर्व निर्धारित अनुदेशों के द्वारा computer का तब तक कार्य करना जब तक इसे उपयोगकर्ता द्वारा बदला नहीं जाता। फिर है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम DOS, यह एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, सॉफ्टवेयर है। इसका उपयोग computer के हार्डवेयर एवं परिधीय उपकरण को नियंत्रित करता है और अन्य प्रोग्राम को कार्य करने की अनुमति देता है।
फिर है इंटरनेट सर्विस प्रदाता ISP, यह इंटरनेट प्रदान करने वाली संस्था है। इसमें गेटवे computer की सहायता से अन्य computer गेटवे को इंटरनेट से जोड़ने की सेवा देता है। फिर कू बैंड, यह लगभग 11 से 14 गीगाहर्ट्ज के बीच की आवृत्ति होती है। इसका उपयोग सैटेलाइट संचार में किया जाता है। फिर है लोगो, यह एक प्रकार की प्रोग्रामिंग भाषा है। इसका उपयोग बच्चों को computer की शिक्षा देने में किया जाता है। फिर है मेन फ्रेम computer, इस प्रकार के computer का उपयोग अधिक मात्रा में डाटा प्रोसेसिंग में किया जाता है। इस computer में कई उपयोगकर्ता एक साथ कार्य कर सकते हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं हम लोग पैलेट। Computer या computer में चित्र बनाने वाले सॉफ्टवेयर में रंगों का समूह होता है। फिर है पिक्सल, या computer डिस्प्ले पर या computer इमेज को प्रदर्शित करने वाली मूल इकाई है। फिर है पॉकेट पीसी, यह एक छोटा computer होता है। इसे पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट PDA भी कहते हैं। इसे व्यक्तिगत उपयोग हेतु उपयोग किया जाता है। फिर है स्टार टोपोलॉजी, इसमें अनेक नोड के माध्यम से संचार स्थापित किया जाता है। ये नोड केंद्रीय हब या होस्ट computer से जुड़े होते हैं। फिर है स्वीपिंग, computer के डाटा व प्रोग्राम को डिस्क पर स्टोर करना स्वीपिंग कहलाता है। इस डाटा व प्रोग्राम को आवश्यकता पड़ने पर मुख्य मेमोरी में भी डाला जा सकता है। फिर है ट्रांसपोंडर, यह रेडियो संकेत को प्राप्त, पुनः प्रेषित व परिवर्धित कर सकता है। इसे संचार उपग्रह पर लगाया जाता है। वीडियो प्रदर्शनी टर्मिनल, वीडियो डिस्प्ले टर्मिनल, यह एक computer टर्मिनल होता है। इसमें इनपुट के लिए कीबोर्ड तथा आउटपुट के लिए मॉनिटर का प्रयोग किया जाता है। फिर पेन ड्राइव, यह पेन के आकार का इलेक्ट्रॉनिक मेमोरी उपकरण होता है। इसलिए इसे computer के यूनिवर्सल सीरियल बस से जोड़कर डाटा संग्रह में प्रयोग किया जाता है। फिर है DNA computer, इसे बायो computer भी कहा जाता है। इसमें जैविक पदार्थ जैसे DNA, protein आदि का प्रयोग किया जाता है। जैविक पदार्थों के प्रयोग से डाटा को संरक्षित व प्रोसेस किया जा सकता है। फिर है पॉम टॉप, यह हाथ में रख कर कार्य करने वाला बहुत ही छोटा computer है। इसमें आवाज द्वारा इनपुट का कार्य संपन्न होता है। इसमें कीबोर्ड नहीं होता है। इसका उपयोग फोन के रूप में भी किया जा सकता है। फिर है बायोस, यह एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है। computer ऑन होने पर सर्वप्रथम बायोस सॉफ्टवेयर चलता है। यह computer सर्वप्रथम computer के सभी हार्डवेयर की जांच करता है। इसे power on self test post कहते हैं। फिर है थ्रूपुट, Computer द्वारा प्रति इकाई समय में संपादित उपयोगी प्रोसेसिंग की संख्या को थ्रूपुट कहते हैं। फिर है जॉयस्टिक, यह टैग बॉल की तरह कार्य करने वाली एक पॉइंटिंग डिवाइस है। इसका उपयोग सिमुलेटर, प्रशिक्षण, रोबोट नियंत्रण, वीडियो गेम आदि में किया जाता है। फिर रिफ्रेश रेट, मॉनिटर के द्वारा एक सेकंड में रिफ्रेश होने की दर को रिफ्रेश रेट कहते हैं। इसकी इकाई है हर्ट्ज में। इसके अधिक होने से मॉनिटर की गुणवत्ता बढ़ती है। फिर है डॉट पिच, computer मॉनिटर पर जो सूचना या ग्राफ या तस्वीर हम देखते हैं वह छोटे छोटे चमकीले बिंदुओं से बनी होती है। इन्हें ही डॉट या पिक्सल कहते हैं। ये डॉट जितने नज़दीक और घने होंगे चित्र उतना ही अच्छा हमें दिखाई देगा। फिर प्लॉटर, यह प्रिंटर के समान ही एक आउटपुट डिवाइस है। इसका उपयोग उच्च गुणवत्ता वाले रेखा चित्रों को बड़े <clears throat> बड़े बड़े कागज पर प्राप्त करने हेतु किया जाता है। मुख्य रूप से इसका उपयोग कैड, कैम इंजीनियर्स, वास्तुविद, सिटी प्लानिंग, भवन निर्माण मानचित्र में बनाए जाते हैं। स्पीच सिंथेसाइजर, इसके द्वारा विभिन्न भाषाओं का अनुवाद किया जाता है। इसकी सहायता से लिखित सूचना को ध्वनि में परिवर्तित कर सकते हैं। फिर है EEPROM, वर्तमान समय में इसका उपयोग सहायक मेमोरी के रूप में हो रहा है। इसे फ्लैश मेमोरी भी कहते हैं। इसमें सर्किट से निकाले बिना उच्च विद्युत विभव की सहायता से पुराने प्रोग्राम को हटाकर नया प्रोग्राम डाला जा सकता है। इसका एक सर्व पिछले उदाहरण पेन ड्राइव है। फिर है कैश मेमोरी, मेमोरी से डाटा प्राप्त करने की गति बढ़ाने के लिए कैश मेमोरी का उपयोग किया जाता है। यह प्राथमिक मेमोरी तथा CPU के बीच अत्यंत तीव्र मेमोरी के रूप में उपयोग होता है। सामान्यतः इसका आकार 256 KB से 4 MB होता है। फिर प्रकाशीय या ऑप्टिकल डिस्क, इस डिस्क पर लेजर बीम का उपयोग डाटा लिखने पढ़ने में किया जाता है तथा अतः इसे लेजर डिस्क भी कहते हैं। यह पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक से बनी एक गोल डिस्क होती है। इसकी एक परत पर एल्यूमिनियम की पतली चमकदार चादर को चढ़ाया जाता है ताकि यह प्रकाश को परावर्तित करे। फिर है ब्लू रे डिस्क, इसके उपयोग हेतु ब्लू वायलेट लेजर किरणों का उपयोग किया जाता है। ऑप्टिकल डिस्क में एक प्रकार तथा उच्च स्टोरेज क्षमता के कारण यह मल्टीमीडिया भंडार में लोकप्रिय हो रहा है। यह आकार में सामान्य DVD या CD की तरह होता है। फिर स्पूलिंग, यह जब किसी डॉक्यूमेंट को प्रिंट के पूर्व उच्च गति क्षमता वाले प्रिंट बफर में भेजा जाता है तो इस कार्य को स्पूलिंग कहते हैं। फिर बफर, इसका उपयोग दो उपकरणों के बीच डाटा ट्रांसफर की गति में अंतर होने पर किया जाता है। बफर की कार्य पद्धति कैश के समान होती है। कैश की तुलना में बफर में भंडारण अधिक अस्थायी होता है। फिर बुलियन अलजेब्रा, इसमें केवल दो चरणों 0 और 1 का प्रयोग किया होता है। यह बाइनरी संख्या पद्धति में प्रयोग की जाने वाली गणित है। फिर शेयरवेयर, यह एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जिसे कोई शुल्क चुकाए बिना एक निश्चित समय तक उपयोग कर सकते हैं। फिर फर्मवेयर, यह हार्डवेयर की बचत तथा उसके मूल्य में कमी लाने वाला सॉफ्टवेयर है। इस सॉफ्टवेयर का उपयोग हार्डवेयर की तरह होता है। फिर है कैरेक्टर, कैरेक्टर या कैरेक्टर, कैरेक्टर वह सबसे छोटी इकाई है जिसे मनुष्य समझ सकता है। किसी कैरेक्टर को 8 बिट या 1 बाइट निरूपित करते हैं। फिर है बैंडविड्थ, संचार माध्यम की सूचना वहन करने की क्षमता को बैंडविड्थ कहते हैं। इसके माध्यम से उपलब्ध उच्चतम और न्यूनतम आकृति की सीमा को बैंडविड्थ कहते हैं। बैंडविड्थ को एनालॉग सिग्नल के लिए हर्ट्ज में मापते हैं। अगर किसी संचार माध्यम के बैंडविड्थ को बढ़ा दिया जाता है तो डाटा का संचारण बढ़ जाएगा। फिर है ब्रॉडबैंड, जिसे संचार माध्यम में डाटा स्थानांतरण के लिए विशाल बैंडविड्थ सिग्नल उपस्थित होता है उसे ब्रॉडबैंड कहते हैं। भारत में TRAI telecom regulatory authority of India द्वारा 512 किलोबिट प्रति सेकंड से अधिक क्षमता के संचार को ब्रॉडबैंड कहते हैं। फिर है माइक्रोवेव, इसमें विद्युत चुंबकीय तरंगों के संप्रेषण से संचार स्थापित किया जाता है। इसमें अति उच्च आवृत्ति वाले विद्युत चुंबकीय तरंगों का उपयोग करते हैं। फिर है बेस बैंड, वह संचार माध्यम से जो कम बैंडविड्थ पर कार्य करता है उसे बेस बैंड कहते हैं। इसे नैरो बैंड के नाम से भी जाना जाता है। फिर है ईथरनेट केबल, मोर्टल राउटर और टेलीफोन लाइन जो डायल अप लाइन का विकसित रूप है। इसके द्वारा स्थानीय नेटवर्क भी बनाया जाता है। इसमें ईथरनेट प्रोटोकॉल का उपयोग होता है। फिर है ISDN, integrated service digital network, यह एक टेलीफोन लाइन है जो डायल अप लाइन का विकसित रूप है। इसके डाटा हस्तांतरण डिजिटल रूप में होता है तथा मॉडेम की आवश्यकता नहीं होती है। फिर है GSM, global system for mobile communication. GSM मानक का विकास यूरोपीय टेलीकम्युनिकेशन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट द्वारा द्वितीय पीढ़ी के डिजिटल सेलुलर नेटवर्क के प्रोटोकॉल की व्याख्या के लिए किया गया था। मोबाइल फोन संचालन का सर्वाधिक प्रचलित मानक है। इसमें अंतर्राष्ट्रीय रोमिंग सुविधा भी प्रदान की जाती है। फिर है CDMA, code division multiple access, मुख्य रूप से इसका उपयोग मोबाइल फोन संचालन में किया जाता है। यह थर्ड जनरेशन मानक की तकनीक है। फिर है डिजिटल सब्सक्राइबर लिंक, इसमें computer के माध्यम से टेलीफोन लाइनों द्वारा डिजिटल डाटा ट्रांसमिशन किया जाता है। फिर है हब। इसके माध्यम से दो या दो से अधिक नेटवर्कों को आपस में जोड़ा जाता है। इसका उपयोग हार्डवेयर उपकरणों को आपस में जोड़ने के लिए किया जाता है। फिर है राउटर। इंटरनेट द्वारा डाटा संदेश को कम समय में निर्धारित पते पर पहुंचाने का काम राउटर करता है। ये डाटा संकेत पैकेट के रूप में एक स्थान पर जाते हैं या नेटवर्क गेटवे पर स्थगित होता है। हार्डवेयर एवं सॉफ्टवेयर दोनों के मिश्रण से राउटर का कार्य करता है। फिर है मॉडेम। इसका उपयोग computer को नेटवर्क से जोड़ने हेतु किया जाता है। यह computer से उत्पन्न डिजिटल आंकड़ों को एनालॉग सिग्नलों में बदलता है। इसी प्रकार एनालॉग सिग्नलों में बदलता है। इसी प्रकार एनालॉग को डिजिटल डाटा में यह बदलता है। फिर है गोफर। इसके द्वारा इंटरनेट के माध्यम से दूरस्थ computer से डॉक्यूमेंट में को खोजना और प्राप्त करना संभव है। पिंग के माध्यम से किसी विशेष computer की आईपी एड्रेस की जांच की जाती है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं पिंग। जब इंटरनेट पर computer और उससे जुड़ने हेतु किसी विशेष पहचान अथवा पासवर्ड की आवश्यकता नहीं होती है, उसे पिंग कहते हैं। फिर है एनोनिमस सर्वर। इस प्रकार के सर्वर से जुड़ने हेतु किसी विशेष पहचान अथवा पासवर्ड की आवश्यकता नहीं होती है। पॉप अप, यह एक प्रकार का अवांछित विंडो होता है जो वेब पेज पढ़ते समय स्वयं खुल जाता है। Search engine, world wide web के अथाह सूचना भंडार से हमें वांछित सूचना खोजने में मदद करने वाला सर्च इंजन वालों को सर्च इंजन कहते हैं। कोई भी सर्च इंजन सभी वेब पेजों की सूची बना कर रखता है। गूगल, ऑर्कुट, याहू, अल्टाविस्टा आदि कुछ प्रमुख इंजन है सर्च इंजन। फिर है सर्फिंग। इंटरनेट के माध्यम से अपनी सूचना की खोज सर्फिंग कहलाती है। वेब पेज पर स्थित हाइपरलिंक के द्वारा हम अपनी सूचना को आसानी से खोज सकते हैं। फिर है थंबनेल। नाखून के आकार का छोटा रूप जिससे किसी चित्र और मैप को प्रदर्शित करते हैं, थंबनेल कहते हैं। क्लाउड कंप्यूटिंग, computer पर उपलब्ध इंटरनेट के माध्यम से विभिन्न सेवाओं के उपयोग को क्लाउड कंप्यूटिंग कहते हैं। इसमें Twitter, YouTube, Facebook, web browser, email आदि शामिल होते हैं। फिर है फायरवॉल। यदि किसी computer डाटा या नेटवर्क को अनधिकृत उपयोगकर्ताओं से सुरक्षा प्रदान करती है तो हार्डवेयर अथवा सॉफ्टवेयर से रूम में फायरवॉल हो सकती है। कभी कभी यह दोनों रूपों में हो सकती है। यह इंटरनेट पर लैन नेटवर्क की गोपनीयता को बनाए रखने का काम करती है। फिर डिजिटल हस्ताक्षर।
इस तकनीकी का उपयोग computer पर उपलब्ध डॉक्यूमेंट की गोपनीयता को बनाए रखने का काम करती है। यह हस्ताक्षर उस मैसेज या डॉक्यूमेंट से जुड़ जाता है। इस हस्ताक्षर को कोडेड फॉर्म में computer में स्टोर किया जाता है। प्रमुख रूप से इसका प्रचलन ई प्रशासन और ई कॉमर्स के क्षेत्र में होता है। किसी व्यक्ति की computer नेटवर्क पर पहचान स्थापित करने तथा तथ्य को स्थापित करने की तकनीक डिजिटल हस्ताक्षर है। फिर बायोमेट्रिक तकनीक। अंगुली की छाप, चेहरे की आकृति, आंख की पुतली, आवाज आदि मानवीय अंगों की सहायता से पहचान स्थापित करने की तकनीक को बायोमेट्रिक तकनीक कहते हैं। इस प्रकार इस तकनीक का प्रयोग करने के लिए computer में पहले ही अधिकृत व्यक्तियों के नमूनों को संग्रहित कर दिया जाता है। फिर है स्पीकर। साउंड कार्ड से प्राप्त विद्युत तरंगों में स्पीकर बदलता है। इसमें 3.5 mm स्टेरियो फोन कनेक्टर के द्वारा साउंड कार्ड से जुड़ा रहता है। computer सिस्टम यूनिट के अंदर एक छोटा सा स्पीकर होता है। मल्टीमीडिया स्पीकर में एक एम्पलीफायर तथा आवाज़ घटाने बढ़ाने के लिए वॉल्यूम कंट्रोल नॉब होता है। फिर है स्क्रीन प्रोजेक्टर। इसके द्वारा computer स्क्रीन पर होने वाली घटनाओं और चित्रों को बड़ी स्क्रीन पर दिखाते हैं। यह किसी चलचित्र को समूह में दिखाने हेतु उपयोग होता है। व्यवसाय के क्षेत्र में इसका उपयोग मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन में किया जाता है। यह computer के माध्यम से सॉफ्ट कॉपी देने वाला आउटपुट डिवाइस है। इसमें आवाज, चित्र, चलचित्र तथा एनिमेशन का उपयोग होता है। फिर पैरेलल पोर्ट। इसका उपयोग डिवाइसेज को जोड़ने में किया जाता है। इसकी स्पीड तीव्र होती है। इसके द्वारा एक साथ 8 बिट या अधिक डाटा का आदान प्रदान करते हैं। इस पोर्ट में 25 पिन का कनेक्टर होता है। इसमें डाटा स्थानांतरण हेतु अधिक बैंडविड्थ की आवश्यकता होती है। सामान्य रूप से इस पोर्ट को पेंटर से जोड़ा जाता है, अतः इसको पेंटर पोर्ट भी कहते हैं। फिर वेंचेस्टर डिस्क। वेंचेस्टर डिस्क में दो से अधिक हार्ड डिस्क प्लेटर को एक केंद्रीय सॉफ्ट के सहारे एक के ऊपर एक स्थापित करते हैं। इस डिस्क पैक में एक मोटर लगी होती है जो डिस्क को एक्सेस के सहारे घुमाती है। इस डिस्क को सीलबंद डिब्बे में पैक करके करते हैं ताकि धूल, खरोंच या नमी की संभावना ना हो। पर्सनल computer के साथ जिस हार्ड डिस्क का उपयोग किया जाता है वह वेंचेस्टर डिस्क का उदाहरण है। फिर है स्मार्ट डिस्क। यह प्लास्टिक का बना एक छोटा कार्ड होता है। इसके डाटा को पढ़ने के लिए स्मार्ट कार्ड रीडर का उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग मुख्य रूप से ATM card, credit card, security card, पहचान कार्ड आदि में किया जाता है। कई प्रकार के स्मार्ट कार्ड में माइक्रो प्रोसेसर के साथ ही EPROM भी लगा होता है। फिर है MS-DOS।
MS-DOS एक 16 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। इस ऑपरेटिंग सिस्टम में चित्त और ग्राफ न पाने और इसकी कमांड याद रखने के कारण वर्तमान में इसका उपयोग कम हो गया है। इस ऑपरेटिंग सिस्टम को संयुक्त रूप से माइक्रोसॉफ्ट व IBM ने 1981 में बनाया। यह ऑपरेटिंग सिस्टम कमांड प्राप्त प्रॉम्प्ट में आधारित है। फिर है यूनिक्स। इस ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर का विकास बेल लेबोरेटरी के केन थॉम्पसन और डेनिस रिची ने 1970 में किया था। हाई लेवल लैंग्वेज में बना पहला ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर यूनिक्स है। यह पहला ऐसा सॉफ्टवेयर था जो कि नेटवर्क और संचार के लिए बनाया गया था। यह डाटा की सुरक्षा भी करता है। मुख्य रूप से इस सॉफ्टवेयर का उपयोग वेब सर्वर के लिए किया जाता है। फिर है रिटेल सॉफ्टवेयर। एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो बाजार में सामान्य रूप से बिक्री हेतु उपलब्ध होता है तथा जिसे कोई भी खरीद व्यक्ति उसे उचित शुल्क चुकाकर खरीद सकता है। रिटेल सॉफ्टवेयर एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो बाजार में सामान्य रूप से बिक्री हेतु उपलब्ध होता है तथा जिसे कोई भी व्यक्ति उचित मूल्य खरीद सकता है। कुछ रिटेल सॉफ्टवेयर में Microsoft Office, Microsoft Window, Tally आदि। इस सॉफ्टवेयर के साथ प्रयोग के दिशा निर्देश तथा यूजर मैनुअल दिए जाते हैं। सिंटैक्स रूल। जिस प्रकार आम बोलचाल की भाषा में शब्दों और चिन्हों के प्रयोग हेतु व्याकरण के कुछ नियम होते हैं, ठीक उसी प्रकार computer में भी शब्द और चिन्ह होते हैं जिन्हें सिंटैक्स रूल कहते हैं। सी और C++ bell laboratories के डेनिस रिची और ब्राउन कर्निंघम द्वारा एक उच्च स्तरीय भाषा का विकास 1970 के दशक में किया गया था। यह भाषा आम बोलचाल की भाषा अंग्रेजी जैसी है। C++ object oriented programming भाषा है। यह भाषा संक्षिप्त रूप में कठिन है। इस भाषा का प्रयोग उच्च स्तरीय भाषा में असेंबली भाषा की क्षमता बढ़ा डालने के उद्देश्य किया जाता है। आगे बात करते हैं C#। इस भाषा का विकास माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा इंटरनेट में प्रयोग हेतु किया गया। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन स्टैंडर्डाइजेशन तथा यूरोपीय computer मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन द्वारा यह भाषा मान्यता प्राप्त है। फिर व्यू, एक ऐसा टेबल जिसका स्वयं का अपना कोई डाटा नहीं होता, बल्कि उसका डाटा किसी दूसरे बेस टेबल से लिया होता है, उसे व्यू कहते हैं। किसी सूचना उपयोगकर्ता की पहुंच प्रदान करने का व्यू एक उपयोगी माध्यम है। फिर युग्म तार, ये तांबे के दो तार होते हैं जो आपस में लिपटे होते हैं। इन तारों पर प्लास्टिक या टेफ्लॉन कुचालकों की परत चढ़ी होती है। यह संकेतकों को रिपीटर की अनुपस्थिति में भी लगभग 1 किलोमीटर तक ले जाने में सक्षम होते हैं। फिर मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क मैन, इस नेटवर्क का उपयोग एक ही शहर के निजी एवं सार्वजनिक कंप्यूटरों को जोड़ने में किया जाता है। घरों में उपयोग होने वाला केबल टेलीविजन मैन का एक उदाहरण है। यह नेटवर्क किसी बड़े भौगोलिक क्षेत्र पर 100 किलोमीटर में फैला नेटवर्क होता है। फिर मैश टोपोलॉजी। इस टोपोलॉजी में <clears throat> कोई होस्ट या केंद्रीय computer नहीं होता है। यह दो प्रकार पूर्ण मैश टोपोलॉजी तथा आंशिक मैश टोपोलॉजी होती है। मुख्य रूप से इस टोपोलॉजी का उपयोग बैकबोन नेटवर्क निर्माण में होता है। इस टोपोलॉजी का प्रमुख लाभ यह होता है कि नेटवर्क के किसी नोड या संचार माध्यम में काम होने पर भी डाटा खराब होने पर भी डाटा स्थानांतरण जारी रहता है। फिर है बेतार तकनीक। केबल तकनीक सुविधा न होने और खर्चीली होने के कारण विभिन्न कंप्यूटरों को नेटवर्क से जोड़ने हेतु बेतार तकनीक का उपयोग किया जाता है। इसमें अवरक्त और रेडियो तरंगों का उपयोग कर कम दूरी के लिए नेटवर्क स्थापित किया जाता है। याद रखिए वायरलेस टेक्नोलॉजी है। फिर है PHP hypertext processor. यह एक सॉफ्टवेयर लैंग्वेज है। शुरुआत में इसे पर्सनल होम पेज नाम दिया गया था। इसका उपयोग डायनामिक वेब पेज निर्माण में किया जाता है। इस भाषा का विकास रेसमस लेडोर्फ ने किया था। इस भाषा का HTML भाषा के साथ मिलाकर किया गया। PHP भाषा में तैयार वेबसाइट Facebook और याहू है। ठीक है। फिर है uniform resource locator. URL computer network में वांछित सूचनाओं का स्थान और उसे प्राप्त किया जा सकता है यह बताता है। किसी वेबसाइट वेब का पता उस वेब पेज और साइट का URL होता है। URL में डोमेन नेम के साथ शब्द, अंक या विराम चिन्ह हो सकते हैं। URL को टाइप करके व्यक्ति सीधे वेब पेज पर पहुंच सकता है। किसी वेब पेज अथवा वेबसाइट का विशेषीकृत पता उस वेबसाइट या वेब पेज का URL कहलाता है। क्रॉस प्लेटफॉर्म। किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम और computer हार्डवेयर के साथ काम करने वाले सॉफ्टवेयर को क्रॉस बॉल कहते हैं। फिर है साइबर स्पेस। विलियम गिब्सन ने अपनी पुस्तक न्यूरोमैंसर में सर्वप्रथम साइबर स्पेस शब्द का निर्माण किया। विश्व में पहले computer संचार के नेटवर्क तथा सूचनाओं के भंडार को काल्पनिक रूप से साइबर स्पेस कहा जाता है। स्पाईवेयर यह एक ऐसा दोषपूर्ण प्रोग्राम है जो उपयोगकर्ता की जानकारी के बिना पासवर्ड, ईमेल संदेश, यूजर नेम, पूर्व में देखी गई वेबसाइट आदि का उपयोग विवरण इकट्ठा करता है। कुछ बड़ी व्यवसायिक कंपनियां अपने कर्मचारियों की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए स्पाईवेयर सॉफ्टवेयर का उपयोग करती है। फिर है की लॉगर।
यह एक ऐसा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो अपने नाम के अनुरूप उपयोगकर्ता द्वारा काम के दौरान दबाए गए बटनों का रिकॉर्ड कर रखता है। यह प्रोग्राम भी उपयोगकर्ता की जानकारी के बिना computer में चलता है। यह स्पाईवेयर का ही एक प्रकार है। फिर थ्रेड। इंटरनेट पर विचार विमर्श के दौरान किसी विषय पर उपयोगकर्ता द्वारा अलग से चर्चा करने को थ्रेड कहते हैं।